नमस्कार दोस्तो मैं हूँ अनिल कुमास रंगा आप देख रहे हैं मेरा चैनल एकेस मार्शल आर्ट्स जैब पॉंच करने के लिए सबसे पहले फाइटिंग पुजिशन में खड़े हो जाएं पॉंच करते समय अपने पैरो को साथ में बाहर निकालें पॉंच करने के बाद अपने हाथों के साथ साथ पैरो को भी पीछे हीच लें उसके बाद फिर पॉंच करें पॉंच करने के बाद फिर फाइटिंग पुजिशन में वापस आ जाएं पॉंच करते समय थोड़ा सा सरीर को भी आगे ले जाते हैं क्योंकि जब भी आप किसी पर अटैक करेंगे तो आपको थोड़ा सा आगे बढ़ना पड़ता है पॉंच को सिधा और टाइट रखें और अपने धियान को टार्गेट पर रखें इन ही सब बारीकियों को धियान में रख कर दोस्तो जए पॉंच किया जाता है डियो पसंद आए तो सब्सक्राइब लाइक और सेर करें अगले वीडियो में फिर मिलते हैं दोस्तो तब तक के लिए जए हिंजय भारत बंदे मातरम